हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। फाइनली यहाँ पे MIUI 12 का अपडेट Redmi 8 के लिए सभी यूजर के लिए आज से रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। MIUI 12.0.1.0 देखने को मिलता है। वर्जन स्टेबल अपडेट 658 MB का इसका साइज है। इस चेंज लोगों में देखेंगे तो बहुत सारी चीजें मेंशन की गई हैं, तो सारे फीचर मैं बताने वाला हूँ Redmi 8 के MIUI 12 update में आपको कौन कौन से फीचर देखने को मिलते हैं और क्या कुछ इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं Redmi 8 के सारे feature MIUI 12 update के, तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और, और भी इंटरेस्टिंग न्यूज मिलते रहती है हमारे चैनल पर MIUI की, तो देख लीजिए यार। और बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो कर लीजिए और 200 लाइक का टारगेट रखता हूँ, उम्मीद करते हैं फटाफट से कंप्लीट कर देंगे। तो MIUI 12 का अपडेट मिला यार, लाइक तो बनता है यार। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट अभी देख सकते हैं about phone MIUI 12.0.1.0 देखने को मिलता है, एंड्रॉइड वर्जन 10 देखने को मिलता है।
करते हैं।
और एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच की बात की जाए तो यहाँ पे आपको लेटेस्ट देखने को मिलता है, जनवरी का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। कई डिवाइस मेरा Mi 10i यहाँ पे दिसंबर में पड़ा, लेकिन हमारे Redmi 8 को मिल चुका है यहाँ पे जनवरी का सिक्योरिटी पैच। और यहाँ पे स्टोरेज का लेआउट भी आपको चेंज देखने को क्लिक करता हूँ तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है।
इस में मिलता है।
कलरफुल लेआउट कर दिया गया और काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। लेकिन आप बात ध्यान रखिए कि पहले MIUI 11 के अंदर यहाँ पे क्लियर कैच का ऑप्शन था, लेकिन इसके अंदर रिमूव कर दिया गया क्लियर कैच का ऑप्शन। इसके लिए आपको अब क्लीनर ऐप का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो ये थोड़ी मुझे बुरी लगी। लेकिन इसका यूआई काफी ज़्यादा अच्छा कर दिया गया और काफी ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर दिया गया, जो कि काफी अच्छा लगता है। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो भी हमको मिलता है सेटिंग में। सेटिंग में जैसे ही जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे आप सिम कार्ड के अंदर, तो सिम कार्ड के अंदर कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो कि काफी देर इंटरेस्टिंग लग रहा है, कलरफुल हो चुका है। हालांकि मैंने एरोप्लेन मोड पे डाल रखा है ताकि वीडियो जल्दी से समाप्त हो जाए। तो ये देखते हैं आपको कुछ इस प्रकार का कलरफुल इंटरफेस देखने को मिलता है। यही चीज आपको वहाँ पर ब्लूटूथ के अंदर देखने को मिलती है या वाईफाई के अंदर देखने को मिलती है। किसी से भी वाईफाई से आप कनेक्ट करेंगे या ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे तो आपको एक कनेक्ट करने पे एक अलग प्रकार का एक एनिमेशन देखने को मिलेगा। जब आप कनेक्ट करेंगे तो I think आपको पता लग जाएगा उस फीचर के बारे में। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको लॉक स्क्रीन के अंदर। लॉक स्क्रीन के अंदर जैसे ही जाएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको देखते हैं तो लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट में यहाँ पे आपको चार यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। स्टाइल पहले तीन ही थे, लेकिन MIUI 12 update आने के बाद यहाँ पे चार कर दिए गए हैं। ये जो आके काफी होती है, लॉक स्क्रीन के स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे आप मैसेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये फीचर पहले ही था, लेकिन अब यहाँ पे इसको शिफ्ट कर दिया गया। तो मैंने सोचा ये आपको बता दिया जाए, ये छोटा मोटा फीचर यहाँ पे ऐड किया गया। और कुछ फीचर की ओर चढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको डिस्प्ले के अंदर। जी हाँ, डिस्प्ले के अंदर फाइनली आपको डार्क मोड 3.0 का सपोर्ट देखने को मिल चुका है, जो कि मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लगा यार। तो ये देखते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। और डार्क मोड पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो आपका फोन पूरा का पूरा डार्क मोड में चला जाएगा। और डार्क मोड ऑन करने के बाद यहाँ पे डार्क मोड वाली सेटिंग ऑप्शन शो होते हैं। पहले डायरेक्ट शो होती थी, लेकिन डार्क मोड ऑन करने के बाद MIUI 12 update में सारी सेटिंग शो होती है। यहाँ पे मिलता है adjust wallpaper to dark mode, यहाँ वॉलपेपर को भी डार्क कर सकते हैं और यहाँ पे टेक्स्ट को भी आपको डार्क करना है जैसे, तो ये भी आप कर सकते हैं, जिसमें थोड़ी सी आपकी बैटरी भी कम कंज्यूम होगी डार्क मोड के अंदर। तो इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखिए। लेकिन डार्क मोड थोड़ा मुझे अच्छा नहीं लगता यार, रात के टाइम थोड़ा अच्छा लगता है, दिन के टाइम उतना अच्छा नहीं लगता, ठीक है। और कुछ बात करें तो यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल के अंदर तो सनलाइट मोड का फीचर आई थिंक पहले ही था, वो तो कुछ नहीं किया। रीडिंग 3.0 का सपोर्ट नहीं देखने को मिला, ये फीचर मिसिंग है। लेकिन कलर्स के अंदर जाएंगे तो कुछ यहाँ पे नया कलरफुल इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा यार। तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, कलरफुल लेआउट। तो देख सकते हैं ये कुछ इसमें फीचर ऐड किया गया। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता आपको control center and notification shade के अंदर। जी हाँ, control center and notification shade के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको फीचर देखने को मिलेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे एक स्मार्ट होम का ऑप्शन। हालांकि ये फीचर पता नहीं सब में आया है कि नहीं आया, बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में स्मार्ट होम का ऑप्शन, क्योंकि मैंने कई एप्लीकेशन डाउनलोड की थी यूआई के, उस वजह से भी कई बार अनेबल हो जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारे एक ऑप्शन देखने को मिलते हैं, यूज न्यू कंट्रोल सेंटर। ये बाय डिफॉल्ट आपका ऑफ होगा। ऑफ होने के बाद आपको क्या पता लगेगा कि यहाँ पे ये कंट्रोल सेंटर आपका पुराने वाला देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आपको न्यू वाला करना है MIUI 12 वाला, तो यहाँ पे इसको ऑन करना पड़ेगा। ऑन करने के बाद आपका कंट्रोल सेंटर यहाँ पे अनेबल हो जाएगा न्यू वाला, जो कि काफी अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से इसको आप एडिट करके इसमें और भी विजिट्स ऐड कर सकते हैं और काफी अच्छा है। लेकिन आप कभी कभी इसको चलाएंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर लैगीनेस आपको देखने को मिलेगा। और थोड़ी सी बुरी बात यह है कि इसमें डाटा यूज का कोई भी ऑप्शन नहीं है कि जितना भी आपने कितना नेट यूज किया है, तो ये आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं, आपको एक बात और ध्यान रखनी पड़ेगी इस कंट्रोल सेंटर को यूज करते वक्त कि आप यहाँ से लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो आपका कंट्रोल सेंटर खुलेगा और यहाँ पे राइट साइड स्वाइप करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन पैनल खुलेगा। तो इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। हालांकि MIUI 12.5 में स्वाइप करने पे यहाँ पर नोटिफिकेशन सेट खुल जाता है, लेकिन MIUI 12.5 आएगा जब की बात है यार, वो देखेंगे। तो जैसे ही आएगा इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। या तो यार सब्सक्राइब कर लो चैनल साथ साथ, और इस Redmi 8 का Back Cover बाय करना चाहते हो तो मैंने Back Cover का लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, कैमरा प्रोटेक्शन वाला, जाके जरूर से जरूर बाय कर सकते हैं। और कुछ फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे तो कुछ इस प्रकार का तो इंटरफेस तो चेंज नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन लेकिन आप ध्यान से देखेंगे थोड़े से इसके फोन्स या उसके थोड़े से बोल्ड हो चुके हैं, मतलब थोड़े से बड़े हो चुके हैं। तो ये एक छोटा मोटा आपको फीचर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आप नोटिफिकेशन के अंदर। नोटिफिकेशन में जाएंगे और नोटिफिकेशन सेड के अंदर जाते हैं तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा यहाँ पे ऑप्टिमाइज कर दिया गया और थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिया गया, जो कि आप ध्यान से देखेंगे तो आपको आई थिंक पता लग ही जाएगा। तो ये कुछ छोटा मोटा आपको फीचर देखने को मिलता है। और यहाँ पे हम चलते हैं होम स्क्रीन के अंदर। तो होम स्क्रीन के अंदर मेरे फ़ोन के अंदर काफ़ी सारे फीचर है, क्योंकि मैंने अपने फ़ोन को रूट राट वगैरह कर रखा है, तो ये छोड़ो छोड़ सकते हैं, या तो थोड़े बहुत आपको फीचर नहीं देखने को मिलेंगे। तो होम स्क्रीन में आपको ऐप ड्रॉवर ऑफिशियली देखने को मिल जाएगा, ये बता दूं। और ख़ास बात यह है कि पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर मैं जाता हूँ तो तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है, न्यू यूआई देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। खास बात यह है कि आप फेस अनलॉक आप लगाते हैं तो देखते हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ किस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैं कई फ़ोनों के लॉक लगा के भूल जाता हूँ, तो ये इस फ़ोन का लॉक है। तो देखते हैं इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। एक बार मैं फेस डाटा लगाता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। तो फिलहाल मैंने एक फेस डाटा लगा लिया और आपको दिखाता हूँ एक फीचर और देखने को मिलता है। पहले क्या होता था, MIUI 11 के अंदर आप मल्टीपल फेस डाटा नहीं लगा सकते थे, लेकिन इसके अंदर आप मल्टीपल फेस डाटा लगा सकते हैं। मतलब एक दो फेस डाटा भी लगा सकते हैं, दो फेस आईडी लगा सकते हैं, तीन भी लगा सकते हैं। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि आप मल्टी फेस डाटा का ऑप्शन भी इसके अंदर ऐड कर दिया गया है MIUI 12 update के बाद। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है भैया, कहाँ मिलता है आपको, प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन में। प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन में जाएंगे तो भैया कहाँ पे चलते हो भाई, चल जा चल जा। तो ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये न्यू सेटिंग ऐड की गई है MIUI 12 update के बाद, जिसमें सारी परमिशन दिखाता है, स्पेशल परमिशन दिखाता है, सारा कुछ यहाँ पे दिखाता है, अदर परमिशन, परमिशन की सारी सेटिंग यहीं पे शिफ्ट कर दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है, जो कि MIUI 12 update के बाद आपको देखने को मिल जाता है। अब नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको बैटरी एंड परफॉर्मेंस के अंदर सारे सेटिंग वाले फीचर कवर कर रहे हैं पहले। तो यहाँ पे बैटरी एंड परसेंटेज में जाएंगे तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा बैटरी सर्वर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसे एनेबल करने के बाद आपका phone ultra battery saver on हो जाने के बाद क्या होएगा भैया, तो यहाँ पे बताएगा कितने घंटे अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं। अगर आपकी पाँच परसेंट बैटरी है तो मैक्सिमम दो से ढाई घंटे अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं अल्ट्रा बैटरी सर्वर की मदद से, जो कि इस फीचर के अंदर ऐड किया गया। देखते हैं ये MIUI 11 का ही फीचर है, लेकिन Xiaomi ने इंडिया में MIUI 12 में दिया है। अब MIUI 12.5 आएगा तो पता नहीं कौन कौन से फीचर मिसिंग कर देगा, वो पता नहीं कब देगा। तो MIUI 13 के साथ आई थिंक तो दे ही देगा। और कुछ फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा भैया एक एडिशनली सेटिंग का फीचर, एडिशनली सेटिंग या एडवांस सेटिंग, हाँ एडिशनली सेटिंग, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्विक बॉल का ऑप्शन। क्विक बॉल में एक फीचर ऐड किया गया जिसका नाम है वेकअप एरियाज। थोड़ा सा यहाँ पे मतलब शोर आ रही है तो उसको इग्नोर करना। कस्टम में जाके यहाँ पे कस्टम एरिया को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, कहाँ पे क्विक बॉल को आपको अनेबल करना है किस एरिया के अंदर। तो ये छोटा मोटा फीचर ऐड किया गया, हालांकि हमारे ज़्यादा यूज का नहीं है, पर मेरा फर्ज है यार सारे फीचर बताना, तो मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको भैया कहाँ, स्पेशल फीचर। स्पेशल फीचर में जाएंगे तो ये सारे फीचर आपको नहीं देखने को मिलेंगे, कई फीचर मैंने अनेबल किया है। ये सारे वीडियो मैंने अपने चैनल पे बताई हुई है किस प्रकार से इसको अनेबल कर सकते हैं कई फीचरों को। तो कई फीचर आप में मिसिंग हो तो चैनल पर जाके विजिट कर लिए, काफ़ी सारे वीडियो वहाँ पर मिल जाएगी आपको। अब गेम टर्बो के अंदर क्या बताऊं, वॉइस चेंजर का फीचर आया नहीं तो क्या खोल के दिखाऊं। तो यहाँ पे हम चलते हैं video tool box. Video tool box option ये कुछ आपको देखने को मिल ही जाता है, पहले भी आई थिंक था, नहीं था तो मैं आपको बता देता हूँ।
तो यहाँ पे इसको यूज कैसे करना है, पहले ऑन कर लीजिए और वीडियो टूल बॉक्स शॉर्टकट भी यहाँ पे अनेबल कर लीजिए। और यहाँ पे लेफ्ट साइड करेंगे तो लेफ्ट साइड यहाँ पे शॉर्टकट आएगा, राइट साइड करेंगे तो राइट साइड शॉर्टकट आएगा, ठीक है। इस बात का जिस ऐप पे भी आप इसको अनेबल कर लेते हैं, मान लीजिए मैंने थीम स्टोर पे इसको आई थिंक अनेबल किया हुआ है, तो थीम स्टोर में जाते हैं और आपको दिखाते हैं। थीम स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको साइड में एक शॉर्टकट देखने को मिलेगा, ध्यान से आप देखेंगे तो यहाँ पे आप साइड शॉर्टकट पे जाएंगे तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें बहुत सारे फ्लोटिंग विंडो वाले ऑप्शन आ चुके हैं। जैसे छोटी सी विंडो में आप अपने इन एप्लीकेशन को रन करा सकते हैं और बाकी बहुत सारे फीचर इसमें देखने को मिल ही जाते हैं, जो कि आप चेक कर लेना यार। देखते हैं स्क्रीनशॉट, रिकॉर्डिंग या यूट्यूब में आप कोई वीडियो चल रहे हो उसको एम पी थ्री में सुनना चाहते हैं तो उस फीचर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो वही मिलता है आपको स्पेशल फीचर में, टैब प्लस आपको नहीं मिला, हालांकि मैंने इसको अनेबल किया, इसको वीडियो देख लेना। और यहाँ पे आपको मिलता है लाइट मोड का ऑप्शन, इसे अनेबल करने के बाद आपका फ़ोन लाइट मोड में चला जाएगा, मतलब एक सारे के सारे टेक्स्ट से लेकर सारे कुछ एक बारी में लार्ज हो जाएंगे और बड़े हो जाएंगे, देख सकते हैं। मतलब ऐसे भी कर सकते हैं, एक एक करके सारी सेटिंग करनी पड़ती थी, लेकिन अब क्या कर दिया गया, एक टैब के अंदर अपने टेक्स्ट को बढ़ो, आइकन के बड़ो करो, सब कुछ एक बारी में बड़ा हो जाएगा। तो ये कुछ आपको छोटा मोटा फीचर देखने को मिलता है, देखते हैं सेटिंग भी सारी लार्ज हो चुकी है, तो ये फीचर देखने को मिलता है। हालांकि मैं इसे करता हूँ भैया ऑफ। ऑफ करने के बाद हम चलते हैं वापस स्पेशल फीचर में और यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का फीचर देखने को मिलता है। अब ये फीचर काफी ज़्यादा लाजवाब है, ये फीचर मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ किस प्रकार से इसका यूज किया जाता है। तो जैसे कि मैं रिसेंट में कोई भी एप्लीकेशन का यूज कर रहा हूं और इस पर टैप प्रेस एंड होल्ड करूंगा तो कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको सेटिंग में ये फीचर नहीं है भैया, तो यहाँ पे प्ले स्टोर में सपोर्ट करेगा ये, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे रिसेंट टैब आपका अलग होएगा क्योंकि मैंने अल्फा लॉन्चर इसमें इंस्टॉल कर रखा है। तो इस बात का यहाँ पे देखते हैं फ्लोटिंग विंडो का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। आप छोटी सी विंडो में किसी भी एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं जो यहाँ पे सपोर्ट होंगे। और यहाँ पे इसको एग्जिट करना है तो ऊपर से कर सकते हैं, और यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको उसको रिसाइज करना है, ये देख सकते हैं, अभी दिखाता हूँ, छोटा बड़ा सारा कुछ यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कॉर्नर में रखना चाहते हैं, लेफ्ट लेफ्ट राइट सारे कॉर्नर में आप इसे रख सकते हैं, जी हाँ। तो ये कुछ आपको इसमें फीचर देखने को मिल जाता है, यहाँ से इसे एग्जिट भी कर सकते हैं। तो ये देखते हैं इस प्रकार से आप फ्लोटिंग विंडो फीचर का यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको फीचर देखने को मिलते हैं। ये तो सेटिंग ऐप की मैंने सारे फीचर बताई है। अब मैं बताता हूँ यहाँ पे थोड़े और भी ऊपर, जैसे कैमरा ऐप में जाता हूँ तो ये इंटरफेस आपको चेंज देखने को मिलेगा कुछ इस प्रकार का। तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखिए, ओ ध्यान क्या रखना है, इस फीचर आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। और सेटिंग में जाते हैं तो वहाँ पे और सारे आपको फीचर देखने को मिलेंगे। कस्टमाइज के ऑप्शन, कस्टमाइज में जाएंगे, यहाँ पे कलर्स को चेंज कर सकते हैं, अपने फ्रेम के कलर को आपको चेंज करना है, अगर आपको जिस हिसाब से भी आपको कलर अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे आसानी से रख सकते हैं। तो ये एक छोटा मोटा यहाँ पे फीचर देखने को मिलता है। और कैमरा मोड्स में तो कुछ शॉर्टकट आपको ऐड करना है, तो ये कुछ छोटे मोटे कैमरा के अंदर मतलब यूआई आपको चेंज देखने को मिलता है, ऑप्टिमाइज देखने को मिलता है, और थोड़ा बहुत लैग कम हो चुका है, बाकी उतना भी ज़्यादा लैग कम नहीं हुआ, मतलब यूआई आपको एक मतलब से चेंज देखने को मिलता है कैमरा एप्लीकेशन का।
और वीडियो में वैल्यू लग रही है तो लाइक करो यार, MIUI 12 का अपडेट है, लाइक तो बनता है। और कुछ फीचर की बात करूँ तो ज़्यादा फीचर नहीं देखने को मिलते। यहाँ पे हम वेदर एप्लीकेशन में चलते हैं और यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा एयर क्वालिटी इंडेक्स, जो कि हर एक आपके एरिया के हिसाब से डिटेल देता है आपके वेदर एप्लीकेशन के अंदर। तो ये एक छोटा मोटा चीज़ ऐड किया गया और यहाँ पे थोड़ा आपको वेदर एप्लीकेशन भी चेंज देखने को मिलेगा, लाइव जैसा देखने को मिलेगा। गैलरी एप्लीकेशन में स्काई में कुछ और फिल्टर ऐड कर दिए गए हैं, तो वो आप चेकआउट कर लेना। और कुछ फीचर की बात करूँ तो और कुछ ज़्यादा फीचर नहीं देखने को मिलते। काफ़ी ज़्यादा यूआई स्मूथ हो चुका है पहले से, लेकिन उतना भी ज़्यादा स्मूथ नहीं है। थोड़े मोटे बग भी आपको देखने को मिल सकते हैं। बाकी मैं यूज़ करूँगा तो आपको एक वीडियो बना दूंगा इसमें कौन कौन से बग देखने को मिलते हैं, तो उस वीडियो को स्टे ट्यून करना। और MIUI 12.5 का अपडेट पता नहीं कब तक आएगा, जैसे ही आएगा सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना यार, हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। और वीडियो लाइक नहीं है तो लाइक कर दीजिए। और इसका बैक कवर बाय करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, कैमरा प्रोटेक्शन वाला बैक कवर होएगा तो आप बाय कर सकते हैं अगर आपको पसंद आता है तो। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो को पसंद आई, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग, तक take care and good bye.